हेलो एवरीवन, दोस्तों आज की इस वीडियो में हम लोग Magadh university semester first major course English का ऑफिशियल सिलेबस और एग्जामिनेशन पैटर्न डिस्कस करेंगे। दोस्तों ये जो सिलेबस मैं आप सभी के बीच डिस्कस करने जा रहा हूँ, ये न केवल मगध यूनिवर्सिटी के लिए है, बल्कि बिहार के अंदर जितने भी यूनिवर्सिटी है और उनसे कनेक्टेड जितने भी छोटे बड़े कॉलेज है उन सभी के लिए मान्य है। क्योंकि आपको पता है अब बिहार के अंदर चार साल का ग्रेजुएशन हो रहा है और फोर ईयर ग्रेजुएशन के लिए राजभवन की ओर से एक ही सिलेबस जारी किया गया है हर एक सब्जेक्ट का, और वो सिलेबस ऑल ओवर बिहार के सारे यूनिवर्सिटी के लिए मान्य है। इसीलिए आप किसी भी यूनिवर्सिटी से हो, इसी सिलेबस के अकॉर्डिंग अपना तैयारी करना। दोस्तों जब आप सिलेबस देखोगे semester first major course English का, फिर पाओगे कि सिलेबस काफ़ी छोटा है। रियली सिलेबस काफ़ी छोटा है। आपके सिलेबस में केवल और केवल चार ही चैप्टर दिए हुए हैं, उन्हीं चार चैप्टर को पढ़ना है आपको और वहीं से एग्ज़ाम में सवाल भी पूछे जाएंगे। जनरली आपके एग्ज़ाम में तीन प्रकार का सवाल आएगा, बीस मार्क्स का ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन, बीस मार्क्स का शॉर्ट क्वेश्चन और तीस मार्क्स का लॉन्ग क्वेश्चन। सत्तर मार्क्स का ही एग्ज़ाम आपका यूनिवर्सिटी लेगा, तीस मार्क्स का एग्ज़ाम आपका खुद का कॉलेज लेगा। तो चलिए मैं आपको चैप्टर बतलाता हूँ कौन-कौन वो है। पहला जो चैप्टर आपको पढ़ना होगा दोस्तों वो है अभिज्ञान शकुंतलम, और अभिज्ञान शकुंतलम के राइटर है कालिदास और ये संस्कृत लैंग्वेज का बुक है। दूसरा जो चैप्टर है, इस चैप्टर का नाम है the dicing, the sequel of dicing and the book of assembly hall in Mahabharata, और ये लिखा गया है महर्षि वेद व्यास जी के द्वारा। साधारण भाषा में समझो, आपको महाभारत पढ़ना है यहाँ पे, और पूरा महाभारत नहीं पढ़ना है, महाभारत के अंदर का ये तीन इंसिडेंट ही आपको पढ़ना है, the dicing, the sequel of dicing and the book of assembly hall. तो ये आपका हो गया दूसरा चैप्टर। तीसरा जो चैप्टर है, इस चैप्टर का नाम है मृच्छकटिका और इसके राइटर है शूद्रक। और लास्ट जो चैप्टर है, लास्ट चैप्टर में आपको पढ़ना होगा रामायण का बालकांड, जो कि वाल्मीकि जी के द्वारा लिखा गया है। तो केवल और केवल यही चार चैप्टर आपको पढ़ना होगा semester first major course English के लिए, English Honours के लिए। और ये हंड्रेड मार्क्स का पेपर होगा, जिसमें से सत्तर मार्क्स का एग्ज़ाम आपका यूनिवर्सिटी लेगा, जो कि थ्योरी का पेपर होगा। तीस मार्क्स का एग्ज़ाम आपका खुद का कॉलेज लेगा, जो कि प्रैक्टिकल की तरह लेंगे। सत्तर मार्क्स का जो एग्ज़ाम आपका बोर्ड लेगा, यूनिवर्सिटी लेगा, वो तीन प्रकार का सवाल पूछेगा।
Objective question, short question, long question. Objective total दस आएंगे, दसों का जवाब देना होगा, ये कंपलसरी है। एक क्वेश्चन दो मार्क्स का होगा तो दस क्वेश्चन बीस मार्क्स का हो जाएगा। शॉर्ट क्वेश्चन टोटल छः पूछे जाएंगे, आपको चार का ही जवाब देना होगा। एक क्वेश्चन पाँच मार्क्स का होगा तो चार क्वेश्चन बीस मार्क्स का हो जाएगा। लॉन्ग क्वेश्चन टोटल एग्जाम में पाँच आएंगे, आपको तीन का जवाब देना होगा। एक क्वेश्चन दस मार्क्स का होगा तो तीन क्वेश्चन आपका तीस मार्क्स का हो जाएगा। तो तीस मार्क्स का लॉन्ग क्वेश्चन, बीस मार्क्स का शॉर्ट क्वेश्चन और बीस मार्क्स का ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन, सत्तर मार्क्स हो जाता है। सत्तर मार्क्स का ही एग्जाम आपका यूनिवर्सिटी लेगा, जो कि थ्योरी का पेपर होगा। तीस मार्क्स बचा ये प्रैक्टिकल होगा और ये आपका खुद का कॉलेज लेगा। तो ये आपका सिलेबस और पैटर्न हो गया। बाद बाकी आप सभी को पता ही होगा, सम्पूर्ण English प्लेटफॉर्म के माध्यम से हम लोग English Honours का बैच कंडक्ट कराते हैं। तो आप में से जो स्टूडेंट इंटरेस्टेड हो, घर बैठे बढ़िया से तैयारी करना चाहते हो, वो हमारे साथ जुड़े। मैं आपको घर बैठे बढ़िया से तैयारी करा दूंगा। आपने देखा सेमेस्टर फर्स्ट में चार चैप्टर दिए हुए हैं। इन चारों चैप्टर का सिंपल लैंग्वेज में मैं नोट्स शेयर कर दूंगा और नोट्स में तीनों प्रकार का क्वेश्चन होगा, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन, शॉर्ट क्वेश्चन और लॉन्ग क्वेश्चन, और डिक्टो वहाँ से आपके एग्जाम में सवाल पूछे जाएंगे। तो chapter wise class notes share कर दूंगा, previous year question paper share कर दूंगा, सिलेबस का कंटेंट शेयर कर दूंगा, चैप्टर वाइज ढेरों वीडियो शेयर कर दूंगा। कहीं से कोई इश्यू आएगा तो आप डायरेक्ट मुझे कॉल करोगे, कोई दूसरा कॉल नहीं रिसीव करेगा। मैं आपको टाइम बता दिया करूंगा, उस टाइम में आप कॉल करोगे, मैं खुद आपका डाउट लूँगा। कहीं से कोई इश्यू आएगी तो फिर आप WhatsApp मैसेज करके भी शेयर कर पाओगे। और हाँ, ये सारा एक्टिविटी एक WhatsApp ग्रुप के माध्यम से चलेगी। एक छोटा सा अमाउंट आपको पे करना होगा, उसके बाद मैं आपको WhatsApp ग्रुप में ऐड करूंगा। गर्ल्स का अलग ग्रुप है, बॉयज़ का अलग ग्रुप है, और वहीं पे सारा एक्टिविटी चलेगा। मैं आपका हैंडराइटिंग देखूंगा, कहीं पे इम्प्रूवमेंट की ज़रूरत होगी तो वो भी मैं आपको सजेशन दूंगा कि यहाँ पे सुधार की ज़रूरत है। तो हर एक एक्टिविटी चलेगी, कहीं से कोई इश्यू नहीं होगा। तो इंटरेस्टेड स्टूडेंट हमारे साथ जुड़िए। मेरा WhatsApp नंबर है seven zero four eight nine two eight seven four six. इस नंबर पे WhatsApp मैसेज कीजिएगा, अपना सेशन और यूनिवर्सिटी का नाम मेंशन कर दीजिएगा, मैं आपको अपने WhatsApp ग्रुप में ऐड कर लूँगा। Thank you so much everyone.